तारापुर विधानसभा सीट से एनडीए प्रत्याशी राजीव कुमार सिंह के समर्थन में सूबे के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तारापुर के गाजीपुर के ईदगाह मैदान में चुनावी सभा को संबोधित किया और एनडीए प्रत्याशी राजीव कुमार सिंह के समर्थन में जनता से मत डालने की अपील की। नीतीश कुमार ने एनडीए के कार्यकाल में किए गए उपलब्धियों के बारे में जनता को विस्तार से बताया। साथ ही केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस, सांसद सह भाजपा प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल, बिहार सरकार के मंत्री विजय चौधरी, सम्राट चौधरी, अशोक चौधरी, सुमित कुमार, जयंत राज, प्रमोद कुमार, सांसद जयप्रकाश, चंद्रेश्वर प्रसाद, चंद्रवंशी, सुनील कुमार पिंटू, गिरधारी यादव, नरेंद्र नारायण यादव, राष्ट्रीय लोजपा के प्रधान महिला महासचिव नूतन सिंह, राष्ट्रीय लोजपा महासचिव रामजी सिंह, राष्ट्रीय लोजपा श्रमिक सेल नीरज सिंह, गया जिला अध्यक्ष नागेंद्र सिंह, गया युवा लोजपा जिला अध्यक्ष श्रीकांत पासवान सहित एनडीए गठबंधन के नेताओं ने एनडीए प्रत्याशी राजीव कुमार सिंह को जीत दिलाने के लिए सभा में जनता से अपील की। इस दौरान तमाम एनडीए के नेता तथा ग्रामीण मौजूद थे। वहीं कल मुख्यमंत्री संग्रामपुर एवं टेटिया बम्पर में उपचुनाव को संबोधित करेंगे। बिहार पंचायत चुनाव के आठवें चरण के नामांकन जारी है। सबौर उत्तरी जिला परिषद क्षेत्र से अनिकेत यादव ने जिला परिषद पद के लिए नामांकन दाखिल किया। छोटी गोपालपुर काली मंदिर से आशीर्वाद लेकर सैकड़ों गाड़ी व हजारों समर्थकों के साथ अनिकेत यादव ने प्रसिद्ध गायक छैला बिहारी के साथ नामांकन जुलूस निकाला। जिला परिषद क्षेत्र में नामांकन जुलूस के बाद प्रस्तावक संघ अनिकेत यादव ने भागलपुर एसडीओ कार्यालय में नामांकन दाखिल किया। अनिकेत यादव ने कहा कि आज नामांकन दाखिल किया है, जनता से समर्थन की उम्मीद है। उन्होंने कहा कि कोरोना काल में हमने जनता की मदद की है, उन्हीं जनता के वचनों पर उनके ही आशीर्वाद से आज हम चुनावी मैदान में हैं। नामांकन जुलूस में हजारों जनता शामिल हुई, इससे यह साफ है कि हम जीतेंगे।
देखिए, शिक्षा और जो रोड का जो व्यवस्था है, और देखिए हमारा क्या है ना कि हम हर एक मुद्दे पे हमेशा आवाज़ उठाते रहते हैं। लॉकडाउन में भी अगर आप लोग देखे होंगे हमको, तो उसमें भी हम बहुत मेहनत किए थे, चाहे भोजन का व्यवस्था हो या दवाई का व्यवस्था हो या जो भी हो, हमने का, काफ़ी हेल्प किया उस समय। और मुझे लगता है कि मुझे बहुत अच्छा लगा हेल्प करके, क्योंकि जीवन में बहुत अच्छा लगता है जब आप किसी का हेल्प करते हैं। तो मुझे लगता है कि भगवान शायद अगर हमको इस जन्म में इंसान बनाया तो कुछ तो करने के लिए ही बनाए होंगे वो। तो मुझे लगता है कि मैं समाज सेवा करता हूँ तो मुझे नींद सुकून से आता है कम से कम, और यही मैं करना चाहता हूँ जीवन भर, और मैं हमेशा करना चाहूँगा और हमेशा करता रहूँगा।
कितना जन समर्थन है?
काफ़ी लोगों का प्यार है। अगर आप मेरा रैली देखे होंगे शायद, अगर आप मोबाइल पे तो आप देखेंगे कि तकरीबन दस हज़ार से ज़्यादा का भीड़ था, अगर आप देखे होंगे तो। तो मैं कहूँगा कि ये तो बहुत कम है, हम चाहेंगे कि और भी लोग हमसे जुड़े, जनता का प्यार मिलता है। तो हम हर एक एंगल से सोच रहे हैं कि अगर सरकारी नौकरी बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसके पहले का भी बहुत सारा प्रोसेस है कि वहाँ तक जाने के लिए भी आदमी को बहुत सारा व्यवस्था नहीं है। हम वो भी चाहते हैं कि उनको वहाँ तक पहुँचाने का रास्ता बनाया जाए।
आठवें चरण में होने वाले पंचायत चुनाव को लेकर प्रत्याशी अपने अपने नामांकन करने में जुटे हुए हैं। इसी कड़ी में नाथनगर उत्तरी क्षेत्र से धनंजय कुमार ने जिला परिषद पद के लिए अपने सैकड़ों समर्थकों के साथ एसडीओ कार्यालय पहुंचकर अपना नामांकन दर्ज कराया। नामांकन से पूर्व धनंजय मंडल अपने समर्थकों के साथ इलाके में घूम घूम पर जनता का आशीर्वाद मांगा। वहीं विभिन्न मंदिरों में पूजा अर्चना भी की। धनंजय ने बताया कि जनता की सेवा मेरा परम कर्तव्य है। अगर जनता मुझे मौका देती है तो इलाके में विकास की गंगा बहेगी, वहीं युवाओं को स्वरोजगार से भी जोड़ा जाएगा।
क्या हो रहा है यहाँ पे?
आज नामांकन कराने हम अपने नाथनगर उत्तरी क्षेत्र जिला परिषद संख्या चौदह से नामांकन कराने जा रहा हूँ, इसलिए जनता का आशीर्वाद लेने आया हुआ हूँ।
क्या क्या मुद्दा रहेगा आपका इस बार चुनाव?
मुद्दा फर्स्ट मुद्दा शिक्षा, उसके बाद गरीबी, बेरोजगारी, उसके बाद बाढ़ प्रभावित इलाका है, बाढ़ सुडौल इलाका है। हर वर्ष यहाँ के जनता बाढ़ से त्राहिमाम होते हैं, लेकिन कोई भी प्रतिनिधि देखने वाले नहीं है, कोई भी आगे कदम उठाने वाले नहीं है। बाढ़ आती है, सब चुपक जाती है,
क्या लगता है इस बार बाढ़ में कोई मदद करने के लिए आया?
कोई मदद करने नहीं आया है।
इस बार आपका मेन मुद्दा वही।
मेन मुद्दा वही है, गरीब को क्या चाहिए।
नाथनगर दक्षिण क्षेत्र संख्या 15 से जिला परिषद पद के लिए मिथुन कुमार ने नामांकन दर्ज कराया। गाजे बाजे व सैकड़ों समर्थकों के साथ इलाके में घूम घूम कर जनता का आशीर्वाद प्राप्त किया। वहीं मंदिर में मत्था टेका। आठवें चरण के पंचायत चुनाव को लेकर नामांकन प्रक्रिया का आज पांचवा दिन है। नामांकन के लिए कई प्रत्याशियों ने अपना नामांकन पर्चा दाखिल किया, जिसमें नाथनगर दक्षिणी क्षेत्र संख्या पंद्रह से मिथुन कुमार ने भारी संख्या में अपने समर्थकों के साथ गाजे बाजे ढोल नगाड़ों के साथ भागलपुर स्थित एसडीओ ऑफिस जाकर अपना नामांकन दाखिल कराया। मिथुन कुमार ने बताया कि युवाओं का भरपूर सहयोग मिल रहा है। जनता अगर इस बार साथ देती है तो विकास में कोई कमी नहीं रहेगी। आठवें चरण के पंचायत चुनाव को लेकर नामांकन प्रक्रिया के दौरान नाथनगर प्रखंड परिसर में काफी गहमा-गहमी रही। वहीं नाथनगर प्रखंड के नूरपुर पंचायत से मुखिया पद के लिए ज्योति कुमारी, रामखुर्द पंचायत से चांदनी कुमारी, भतोड़िया पंचायत से मोहम्मद बसारुल हक, बेलखोरिया पंचायत से किशोर यादव और राजीव यादव, रत्तीपुर बैरिया पंचायत से प्रमोद यादव, मृत्युंजय नाथ यादव उर्फ गोपाल यादव समेत अन्य कई लोगों ने मुखिया पदों के लिए नामांकन दाखिल किया। वहीं पंचायत समिति पद के लिए गुसाईदासपुर पंचायत से प्रभाकर झा, तारकेश्वर झा, रामपुर खुर्द पंचायत से रानी देवी व शारदा कुमारी, नूरपुर पंचायत से प्रियंका कुमारी समेत अन्य कई प्रत्याशियों ने पर्चा दाखिल किया। सभी प्रत्याशियों ने भारी संख्या में अपने समर्थकों के साथ प्रखंड परिसर पहुंचकर नामांकन दाखिल किया। वहीं प्रखंड विकास पदाधिकारी अंतिमा कुमारी व अंचलाधिकारी स्मिता झा लगातार नामांकन केंद्रों का निरीक्षण कर रहे थे। वहीं प्रस्तावक केंद्र के बाहर सुरक्षा व्यवस्था के व्यापक इंतजाम किए गए थे। नामांकन केंद्र पर प्रस्तावक और उम्मीदवार के अलावा किसी को अंदर जाने की इजाजत नहीं थी।
बिहार त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव 2021 के अंतर्गत नौवें चरण में उनतीस नवंबर को पीरपैंती प्रखंड क्षेत्र में मतदान होना है, जिसको लेकर पीरपैंती प्रखंड कार्यालय में नामांकन के दूसरे दिन भारी संख्या में प्रत्याशियों ने नामांकन किया। पूर्वानुमान के अनुसार प्रत्याशियों की संख्या में भारी बढ़ोतरी हुई। वहीं अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए कोविड टीकाकरण केंद्र भी कार्यरत रहा। सुरक्षा व्यवस्था व भीड़ नियंत्रण के लिए थाना अध्यक्ष संजय कुमार सत्यार्थी सुरक्षा बलों के साथ तटस्थ दिखे। वहीं गेट के बाहर नामांकन करने पहुँचे प्रत्याशियों की समर्थकों की हुजूम जुटी रही, जो अपने अपने प्रत्याशियों के लिए लगातार जयकारे लगा रहे थे। पुरुष समर्थकों के साथ साथ महिला समर्थक भी भारी संख्या में प्रखंड कार्यालय गेट के बाहर उपस्थित थीं।
आज के बाद जनता के बीच जाएँगे और जनता से कहेंगे कि आप हमें अपना बहुमूल्य मत दें और भविष्य में जो भी आपके काम में हम आ सकते हैं वो आने का प्रयास भी करेंगे, उनके लिए न्याय करने का भी काम किया जाएगा।
अच्छा अभी तक जो आप घूम रहे हैं जनता के बीच कैसा रुझान आपको मिल रहा है? क्या कह रही है जनता?
जनता हमारे साथ है, हर कास्ट के लोग हमारे साथ हैं।
हम्म।
जनता इस बार बदलाव चाहती है और बदलाव करेगी भी।
जी।
और हमारी रोशनपुर की जो जनता है वो हमारे साथ है, बिल्कुल साथ है, इसमें कहीं दो मत नहीं, हंड्रेड परसेंट साथ है।
आठवें चरण के पंचायत चुनाव को लेकर लगातार नामांकन प्रक्रिया जारी है। आज भी नामांकन के लिए कई प्रत्याशियों ने अपना नामांकन पर्चा दाखिल किया। इसी कड़ी में नाथनगर प्रखंड क्षेत्र से ग्राम पंचायत गोसाईदासपुर से पंचायत समिति प्रत्याशी प्रभाकर झा ने काफी संख्या में अपने सैकड़ों समर्थकों के साथ प्रखंड परिसर पहुंचकर अपना नामांकन दाखिल कराया। आपको बता दें, प्रभाकर झा ग्राम पंचायत गोसाईदासपुर की वार्ड संख्या पाँच से ग्राम पंचायत सदस्य के पद पर थे। उन्होंने इस बार फिर से जनता की सेवा के लिए अपना नामांकन कराया है। प्रभाकर झा ने कहा कि जनता की सेवा करना मेरा धर्म है और जब तक मेरी सांस चलेगी तब तक जनता की सेवा करता रहूँगा। तीस अक्टूबर को तारापुर में होने वाले विधानसभा उपचुनाव में अपने प्रत्याशी के समर्थन में प्रचार करने भागलपुर पहुँचे जदयू की प्रदेश उपाध्यक्ष सह पूर्व मंत्री भगवान सिंह कुशवाहा ने स्थानीय एक होटल में प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर तारापुर और कुशेश्वर स्थान पर जीत का दावा किया। वहीं कांग्रेस प्रभारी भक्त चरण दास पर लालू यादव के द्वारा दिए गए बयान पर राष्ट्रीय जनता दल से मांग की कि वो बिहार में दलित समाज से बयान को लेकर माफी मांगे। उन्होंने कहा कि इस तरह का बयान दलितों का अपमान है। वहीं उन्होंने लालू यादव के बिहार लौटने और बिहार में दो स्थानों पर हो रहे उपचुनाव में लालू यादव के आने से प्रभाव पड़ने के सवाल पर कहा कि लालू यादव इसी तरह का बयान देते रहेंगे तो इससे एनडीए को फायदा ही होगा। साथ ही जदयू के प्रदेश उपाध्यक्ष ने कहा कि महागठबंधन में बिखराव से एनडीए को फायदा मिलने जा रहा है। भागलपुर के भगत सिंह चौक पर युवा कांग्रेस के द्वारा राष्ट्रीय जनता दल के सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का पुतला दहन किया गया और लालू यादव के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की गई। बिहार प्रदेश युवा कांग्रेस के आह्वान पर पूरे बिहार में आयोजित पुतला दहन का भागलपुर में युवा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गुंजन पटेल ने नेतृत्व किया। इस दौरान गुंजन पटेल ने कहा कि कांग्रेस के प्रभारी भक्त चरण दास के खिलाफ लालू यादव के द्वारा विवादित बयान दिए जाने के खिलाफ पूरे बिहार में युवा कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के द्वारा लालू प्रसाद यादव का पुतला दहन किया गया है। युवा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि कांग्रेस पार्टी की मदद से ही बिहार में राष्ट्रीय जनता दल लगातार सरकार बनाती रही और कांग्रेस की मदद से ही लालू यादव को केंद्र में मंत्री बनाया गया था और गठबंधन में भी लालू यादव को काफ़ी मदद कांग्रेस के द्वारा की गई थी। लेकिन जिस तरह का बयान लालू यादव ने दिया है, उसके लिए लालू यादव को कांग्रेस प्रभारी और कांग्रेस पार्टी से माफ़ी मांगनी चाहिए।